हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुमन एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आज हम इस वीडियो में इतिहास के स्रोत, विदेशी यात्रियों के यात्रा वृत्तांत के बारे में पढ़ेंगे। देखिए स्टूडेंट्स, इससे पहले हमने जो इतिहास की जानकारी के साहित्यिक स्रोत हैं, पुरातात्विक स्रोत हैं या फिर इतिहास किसे कहा जाता है, इन सब के बारे में पढ़ लिया है। तो आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे विदेशी यात्रियों के यात्रा वृत्तांत। देखिए स्टूडेंट्स, भारत में कई विदेशी यात्री भ्रमण करने आए। उन्होंने यहाँ पर कई राजाओं के राज दरबार में रहकर उनकी शासन व्यवस्था के बारे में देखा, समझा और इन्हीं सभी अनुभवों को उन्होंने लिखा, जिसे आज हम पढ़ते हैं। यहाँ प्रमुख यूनानी, रोमन तथा चीनी लेखकों के बारे में हमने यहाँ पर बताने की कोशिश करी है। तो हम पढ़ते हैं इसमें यात्रियों के बारे में। तो भारत पर प्राचीन समय से ही विदेशी आक्रमण होते रहे हैं। इन विदेशी आक्रमणों के कारण भारत की राजनीति और यहाँ के इतिहास में समय-समय पर काफ़ी महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए हैं। भले ही भारत पर यूनानियों का हमला रहा हो या फिर मुसलमानों का या कोई अन्य जातियों का, अनेकों विदेशी यात्रियों ने यहाँ की धरती पर अपना पांव रखा है। इनमें से अधिकांश यात्री आक्रमणकारी सेना के साथ भारत में आए। इन विदेशी यात्रियों के विवरण से भारतीय इतिहास की अमूल्य जानकारी हमें प्राप्त होती है, ठीक है ना। तो देखिए, जितने भी जो भी यात्री आए हैं, विदेशी यात्री जो भी आए हैं, उनमें से प्रमुख जो यात्री हैं वो यूनानी, चीनी और मुस्लिम यात्री थे। अब देखिए, हम यहाँ पर जो भी प्राचीन भारत में या फिर मध्यकालीन भारत में या फिर आधुनिक भारत में जितने भी विदेशी यात्री आए हैं, जिन जिन शासकों के काल में आए हैं, इन यात्रियों ने कौन कौन सी पुस्तक लिखी है, उन सब के बारे में हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले पढ़ते हैं हेरोडोटस के बारे में। तो हेरोडोटस है, इनको इतिहास का जनक भी कहा जाता है। हेरोडोटस की पुस्तक का नाम हिस्टोरिका है। इसमें हिस्टोरिका में भारत और फारस के संबंधों पर प्रकाश डाला गया है। और हेरोडोटस हैं ये यूनान से आने वाले प्रथम इतिहासकार थे। अब अगले जो यात्री हैं वो है मेगस्थनीज। मेगस्थनीज है, इनका समय क्या है, 304 से लेके 299 ईसा पूर्व है। तो देखिए, हम मेगस्थनीज के बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं और आगे विस्तृत जानकारी के लिए हमने आगे वीडियो बनाए, उनको देखिएगा। मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में यूनानी सम्राट सेल्यूकस के राजदूत के रूप में आया। इसको 305 ईसा पूर्व में यूनान और भारत के मध्य हुई संधि के तहत भारत आना पड़ा था।
इसने मौर्यकालीन भारत के बारे में अपने अनुभव एवं विचारों को अपनी पुस्तक इंडिका में लेखबद्ध किया। तो मेगस्थनीज की पुस्तक है इंडिका। यद्यपि मूल पुस्तक तो अप्राप्य है, इंडिका मूल रूप में तो हमें प्राप्त नहीं हुई है, किंतु परवर्ती लेखकों, मेगस्थनीज के बाद जो भी लेखक आए, एरियन, स्ट्रेबो, प्लिनी आदि की रचनाओं में उसकी पुस्तक के कुछ अंश उद्धृत किए गए हैं। मेगस्थनीज के अनुसार भारतीय समाज में सात वर्ग थे। उसने दास प्रथा का उल्लेख नहीं किया, किंतु सती प्रथा का उल्लेख किया है। मेगस्थनीज के अनुसार भारतीय यूनानी देवता डायोनीसियस तथा हेराक्लीज की पूजा करते थे। भारतीय लोग हैं वो यूनानी देवता डायोनीसियस तथा हेराक्लीज की पूजा करते थे। डायोनीसियस शिव और हेराक्लीज कृष्ण के रूप में पूजे जाते थे। ठीक है, तो ये पूछ सकते हैं आपको परीक्षा में कि डायोनीसियस और हेराक्लीज किसके प्रतीक हैं? शिव और कृष्ण के। मेगस्थनीज ने लिखा है कि भारत में दुर्भिक्ष नहीं पड़ते थे, भारत में काल नहीं पड़ते थे। उसके अनुसार मौर्य काल में नगर का प्रबंध एक नगर परिषद द्वारा होता था। नगर परिषद में पांच पांच सदस्यों वाली छह समितियां काम करती थी। इसने भारतीय पत्तनों, बंदरगाहों तथा व्यापारिक माल का वर्णन किया है। यह संगम युग का महत्वपूर्ण विदेशी साहित्यिक स्रोत है, है ना। इंडिका वो संगम युग का महत्वपूर्ण विदेशी साहित्यिक स्रोत है। इंडिका में दक्षिणी भारत के पत्तनों एवं प्रथम शताब्दी ईस्वी में रोमन साम्राज्य के साथ होने वाले व्यापार का विस्तृत वर्णन किया है। अपनी पुस्तक इंडिका में मौर्य युगीन समाज एवं संस्कृति के विषय में लिखा है। इसने अपनी पुस्तक में पाटलिपुत्र को सबसे बड़ा नगर बताया है तथा राजा के राजप्रासाद का भी बड़ा ही सजीव वर्णन किया है। मेगस्थनीज ने वर्णन किया है कि उस समय राज्य में शांति थी, लोगों को घरों में चोरी का कोई डर नहीं था तथा ये बताता है कि राजा का जीवन बड़ा ही ऐश्वर्यमय था। अब अगला जो स्रोत है वो है Periplus of the Erythraean Sea. तो Periplus of the Erythraean Sea है, इसके लेखक के बारे में कोई जानकारी नहीं है। कई बार बताया जाता है कि भाई इसका जो लेखक है वो 80 ईस्वी में हिंद हिंद महासागर की यात्रा पर आया था। इसमें उस समय के भारत के बंदरगाहों और व्यापारिक वस्तुओं का विवरण है। इसके लेखक के अनुसार सुक्ति मोती उद्योग काल्ची तथा तटवर्ती देशों से संचालित होते थे। ठीक है, पेरिप्लस का कथन है कि फारस की खाड़ी से भृगु कच्छ में दासों का निर्यात किया जाता था।
अगले जो यात्री हैं वो है प्लिनी। यह यूनानी लेखक था। इसने पहली शताब्दी में नेचुरल हिस्ट्री नामक पुस्तक लिखी थी। इसमें भारतीय पशुओं, पौधों, खनिज पदार्थों की जानकारी मिलती है। इसमें भारत और इटली के मध्य होने वाले व्यापार पर भी प्रकाश पड़ता है। प्लिनी ने लैटिन भाषा में नेचुरल हिस्ट्री लिखी जो इंडिका पर आधारित है। इसने अपनी पुस्तक नेचुरल हिस्ट्री में प्रतिवर्ष रोम से भारत में चली जाने वाली सोने की भारी मात्रा के लिए दुख प्रकट किया है। प्लिनी ने भारतीय बहुमूल्य रत्नों की एक लंबी सूची दी है और भारत को एक बहुमूल्य रत्नों वाला एक बड़ा उत्पादक देश बताया है। उसने भारत तथा उसकी नदियाँ, नदियों को रत्न धारक उपाधि से विभूषित भी किया है। अगले यात्री आते हैं टोलमी। टोलमी है, इन्होंने दूसरी शताब्दी में भारत का भूगोल अर्थात ज्योग्राफी नामक पुस्तक लिखी है। ज्योग्राफी से तत्कालीन भारत की विस्तृत जानकारी मिलती है और टोलमी है वो एक यूनानी भूगोलवेत्ता थे। अगले यात्री आते हैं डायोनीसियस। यह मिस्र नरेश टोलमी फिलाडेल्फस का राजदूत था। यह अशोक के राजदरबार में आया था। डाइमेकस यह सीरियन नरेश आंतिओकस का राजदूत था। ये बिंदुसार के राजदरबार में भारत आया और इसका विवरण भी मौर्य युग से संबंधित है। अब देखिए छात्रों, यहाँ पर मैं आपको एक इम्पोर्टेंट बात बताऊंगी प्रमुख चीनी यात्रियों के बारे में। कई बार परीक्षा में जो चीनी विद्वान हैं उनके भारत आने का सही क्रम पूछ लिया जाता है, जिसको हम ध्यान में रखते हुए आपको एक ट्रिक बता रहे हैं, वो है चीनी यात्री को फांसी हुई, है ना। चीनी यात्री को फांसी हुई अर्थात फा फाह्यान, सी संयुंगन, हु वेहनसांग, ई इत्सिंग, ठीक है। अब देखिए पढ़ते हैं हम फाह्यान के बारे में। तो यह तीन सौ निन्यानवे ईस्वी में आए थे। यह चीनी यात्री गुप्त नरेश चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आया था। इसके विवरण में गुप्तकालीन भारत की सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक स्थिति का ज्ञान होता है। इसने अपने विवरण में मध्य एशियाई देशों के बारे में बताया है। यह चीन से रेशम मार्ग से होते हुए भारत आया था। तो रेशम मार्ग क्या था? प्राचीन काल और मध्यकाल में ऐतिहासिक, व्यापारिक, सांस्कृतिक मार्गों का समूह था। इसके माध्यम से एशिया, यूरोप और अफ्रीका जुड़े हुए थे। प्रसिद्ध चीनी बौद्ध भिक्षुक फाह्यान गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था। इसने सामाजिक, धार्मिक और आर्थिक स्थिति की जानकारी दी है, लेकिन राजनीतिक स्थिति का कोई वर्णन नहीं किया।
फाह्यान के अनुसार गुप्तकाल में वस्तु विनिमय कौड़ियों के माध्यम से होता था। उसने चंद्रगुप्त मौर्य के राजप्रसाद का वर्णन करते हुए लिखा है कि यह राजप्रसाद मानव कृति नहीं बल्कि देव निर्मित है, ठीक है ना। अब चीनी यात्रियों में अगला जो यात्री वो है स्युंगन, जो 518 ईस्वी में भारत आया। इसने अपने तीन वर्ष की यात्रा में बौद्ध धर्म की प्राप्तियां एकत्रित की और यहाँ की संस्कृति के बारे में वर्णन किया और मध्य प्रदेश की जनता को सुखी एवं समृद्धि, वहाँ की जो मध्य प्रदेश की जनता उसकी सुख समृद्धि का इसने स्युंगन ने वर्णन किया। अगले थे वेनसांग। तो वेनसांग के बारे में मैं आपको आगे की वीडियो में भी बताऊंगी, अभी यहाँ पे देख लेते हैं हम वेनसांग। तो यह है हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। सर्वप्रथम यह भारतीय राज्य कपिसा पहुंचा। भारत में 15-16 वर्ष तक ठहरकर 645 ईस्वी में चीन लौट गया। यह बिहार में नालंदा जिला स्थित नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन करने आया। इसका भ्रमण वृत्तांत सीयूकी नाम से प्रसिद्ध है। इस वृत्तांत में 138 देशों का विवरण मिलता है। इसने हर्षकालीन समाज, धर्म, राजनीति के बारे में वर्णन किया। तीर्थ यात्रियों के राजकुमार के नाम से वेनसांग प्रसिद्ध है। इसने हर्ष को शिलादित्य के नाम से अभिहित किया है। कन्नौज की धर्म सभा का वेनसांग अध्यक्ष था। वेनसांग ने क्षत्रियों की वीरता की प्रशंसा की तथा उन्हें राजाओं की जाति का बताया और शूद्रों को कृषक कहा। वेनसांग के अनुसार सिंध का राजा शूद्र था। वेनसांग के अध्ययन के समय नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति आचार्य शीलभद्र थे। शीलभद्र। अब अगले जो चीनी यात्री हैं वो हैं इत्सिंग। तो इत्सिंग आइए सातवीं शताब्दी के अंत में भारत आए। इन्होंने अपने विवरण में नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय तथा अपने समय के भारत का वर्णन किया है। यह छह सौ इकहत्तर से छह सौ पचानवे ईस्वी तक भारत में रहे। इत्सिंग सुमात्रा के समुद्री रास्ते से भारत आया था। वह लगभग 24 वर्षों तक भारत में रहा। इसने 24 वर्षों में से 10 वर्षों तक नालंदा विश्वविद्यालय में रहा और बौद्ध धर्म के बारे में अध्ययन किया और इस यात्री ने नालंदा तथा विक्रमशिला विश्वविद्यालय के बारे में अपना विवरण दिया है। इसने भारत और मलय द्वीप पुंज में प्रचलित बौद्ध धर्म का विवरण नामक पुस्तक प्रमुख जो ग्रंथ है वो लिखा है। भारत और मलय द्वीप पुंज में प्रचलित बौद्ध धर्म का विवरण नामक प्रमुख ग्रंथ है वह है इत्सिंग का है। यह चीनी यात्री बौद्ध धर्म तथा बौद्ध उपदेशों को ग्रहण करने के उद्देश्य से भारत आया था। इसकी प्रसिद्ध पुस्तक प्रसिद्ध बौद्ध भिक्षुओं की आत्मकथा आत्मकथाएं में समकालीन भारत के लोगों के सामाजिक, धार्मिक और सांस्कृतिक जीवन के बारे में विस्तृत उल्लेख मिलता है।
इत्सिंग अपने साथ सुत सुत, विनय और अभिधम्म पिटकों की लगभग 400 प्रतियां भी ले गया। अब अगला आता है स्ट्रेबो। स्ट्रेबो ये एक यूनानी लेखक था जो दूसरी शताब्दी में भारत आता है। इसके अनुसार मौर्य काल में नावों के निर्माण पर राज्य का एकाधिकार था। उसने कहा है कि यदि कोई व्यक्ति किसी हस्तशिल्पी के हाथ या आंख को क्षति पहुंचाता था तो उसे मृत्युदंड दिया जाता था। उसने पश्चिमी व्यापार में भारतीय भागीदारी से संबंधित रोचक संस्मरणों का वर्णन किया है। फिर है कासमस। कासमस की पुस्तक है क्रिश्चियन टोपोग्राफी। इसमें भारतीय अर्थव्यवस्था के संबंध में विस्तृत एवं महत्वपूर्ण विवरण उपलब्ध है। फिर है सिकंदर। सिकंदर के साथ आने वाले लेखकों में नियार्कस, आनेसिक्रिटस, आस्टोबुलस हैं। अब देखिएगा इंडिकोप्लेस्टेपस। इंडिकोप्लेस्टेपस नाम से विख्यात यूनानी भिक्षुक एवं व्यापारी समुद्री मार्ग से भारत आया और इसने श्रीलंका तक व्यापार किया। इसके वृत्तांत से पता चलता है कि पांचवी शताब्दी, पांचवी छठी शताब्दी में भारत चीन व्यापार में सिंहल द्वीप एक महत्वपूर्ण बिचौलिए का काम करता था। अब अगले आते हैं आपके इब्न खुर्दाब, खुर्दादब। पूर्व मध्यकालीन भारत के 16 महान अरब भूगोलवेत्ताओं में एक इब्न खुर्दादब था। इसने अपनी पुस्तक किताबुल मसालिक वल ममालिक अर्थात मार्गों एवं राज्यों की विवरणिका पुस्तिका में नौवीं शताब्दी की अंत संचार व्यवस्था के बारे में महत्वपूर्ण सूचनाएं उपलब्ध कराई हैं। इब्न खुर्दादब ने क्षत्रियों को दो वर्गों सवुकफुरिया और कतरिया में बांटा है। अल मसूदी, तो अल मसूदी है यह एक अरब यात्री था। इसने प्रतिहार राज्य का दौरा किया। अल मसूदी गुजर प्रतिहार को अल गुजर और राजा को बोरा कहकर पुकारता था। इसने अपनी पुस्तक महजुल जहाब में अपने यात्रा वृत्तांत और भौगोलिक टिप्पणियां लिखी हैं। अब अगले आते हैं अलबरूनी। तो भारत आने वाले प्रमुख अरब यात्रियों में अलबरूनी उर्फ अबू रेहान भी हैं, अबू रेहान भी था। अलबरूनी का दूसरा नाम क्या है? अबू रेहान। यह महमूद गजनवी के सोमनाथ पर आक्रमण के समय भारत आया था। यहाँ रहते हुए इसने खगोल विद्या, संस्कृत तथा रसायन शास्त्र आदि विषयों का विस्तृत विवरण किया है। अलबरूनी की पुस्तक तहकीक ए हिंद ग्यारहवीं शताब्दी के भारत का चित्र प्रस्तुत करती है। उसके अनुसार ब्राह्मणों को मृत्युदंड से छूट थी। ब्राह्मणों के लिए सबसे कठोर दंड देश निष्कासन था।
उसके अनुसार किसी ब्राह्मण के विरुद्ध किए गए घातक अपराध से किसी भी प्रकार की मुक्ति नहीं पाई जा सकती है। किसी ब्राह्मण की हत्या करना महानतम अपराध था, जिसे व्रज हत्या कहा जाता था। अलबरूनी ने चार परंपरागत जातियों का उल्लेख किया है। इन जातियों से बाहर के लोग अत्यंत कहलाते हैं। उसने अछूतों की सबसे लंबी सूची दी है। अलबरूनी ने तत्कालीन समाज में वैश्यों एवं शूद्रों में कोई अंतर नहीं पाया है। यदि इनमें से किसी भी जाति के लोग वेदों का पाठ करते तो राजा उसकी जीभ कटवा देता था। अब आता है चाउजू कुआ। यह चीनी व्यापारी और यात्री था। इसने बारहवीं शताब्दी और तेरहवीं शताब्दी के चीनी और अरब व्यापार के संबंध में चु फान ची नामक पुस्तक में बड़ा रोचक विवरण प्रस्तुत किया है। इस पुस्तक में दक्षिण भारत अर्थात चोल और चीन के वाणिज्यिक संबंधों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दी है। फिर अगले आते हैं मार्को पोलो। यह वेनिस निवासी इतालवी यात्री था, जिसे मध्यकालीन यात्रियों का राजकुमार कहा गया है। पांड्य नरेश मारवर्मन कुलशेखर के शासनकाल में दक्षिण भारत की यात्रा की थी। इसने पांड्य साम्राज्य की समृद्धि, विदेश व्यापार एवं सम्राट के न्याय व्यवस्था की प्रशंसा की है। मार्पो, मार्को पोलो के अनुसार पांड्य राज्य मावर मो, मोतियाँ के लिए प्रसिद्ध था, मोतियों के लिए प्रसिद्ध था। इसने काकतीय वंश की शासिका रुडाम्बा का उल्लेख किया है। और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन यदि आपको पढ़नी हो तो हमने आगे वीडियो बनाया, उस पर आप पढ़िएगा मार्को पोलो के बारे में। और अलबरूनी के लिए भी हमने अलग से आपको अलग से वीडियो में डिटेल बताई है, वो पढ़िएगा। अगला आता है इब्न बतूता। तो इब्न बतूता ये मोरक्को मूल का अफ्रीकी यात्री था। यह सल्तनत काल में मोहम्मद बिन तुगलक के काल में भारत आया था। मोहम्मद बिन तुगलक ने इसे दिल्ली का काजी नियुक्त किया। बाद में उसे 1342 ईस्वी में सुल्तान का राजदूत बनाकर चीन भेजा गया। 1345 ईस्वी में मदुराई के सुल्तान के दरबार में भेजा गया। इब्न बतूता ने रहेला नामक पुस्तक में अपने यात्रा संस्मरणों को का संकलन किया। ठीक है, तो इब्न बतूता के बारे में भी हम आगे आपको डिटेल से बताएँगे। फिर अगला आता है निकोलो कॉन्टी।
विजयनगर की यात्रा करने वाला यह पहला इतालवी यूरोपीय यात्री था, ठीक है ना। तो विजयनगर की यात्रा करने वाला पहला इतालवी यूरोपीय यात्री कौन था? निकोलो कॉन्टी। यह देवराय प्रथम के शासनकाल में भारत आया। कॉन्टी ने विजयनगर के शहर, उसके दरबार, वहाँ की प्रथाओं, मुद्रा, त्योहारों तथा अन्य विषयों का बड़ा विशद वर्णन किया है। उसने लिखा है कि नगर का घेरा साठ मील है, इसकी दीवारों, दीवारें पहाड़ों तक चली गई हैं और नीचे की ओर घाटियों को घेरे हुए हैं। अब्दुल रज्जाक, यह फारसी यात्री था। कालीकट के जमोरिन के यहाँ शाहरुख का राजदूत बनकर आया था। चौदह सौ तैंतालीस ईस्वी में देवराय द्वितीय के शासनकाल में इसने विजयनगर की यात्रा की थी। विजयनगर शहर के अद्भुत रूप में वैभव से आश्चर्यचकित होकर उसने लिखा है, मैंने पूरे विश्व में इसके समान दूसरा शहर न कोई देखा ना सुना है। इस प्रकार हुआ यह है कि इस प्रकार हुआ है कि एक के भीतर एक इसमें सात परकोटे हैं। उसके वर्णन से तत्कालीन विजयनगर की स्थलाकृति, प्रशासन तथा सामाजिक जीवन के बारे में विस्तृत जानकारी मिलती है। अगला आता है एथेनेसियस निकिटन। यह रूसी घोड़ों का व्यापारी था। इसने मुहम्मद तृतीय के शासनकाल में बहमनी राज्य की यात्रा की। यह काफी समय तक बीदर में रहा। इसके वृत्तांत में बहमनी शासन के अधीन राजदरबार, सेना और लोगों की दशा का विवरण मिलता है। फिर अगला आता है दुआर्टे बारबोसा। यह भारत में 1500 ईस्वी से 1516 ईस्वी में कनानों में पुर्तगाली अभिकर्ता के रूप में रहा और बाद में पुर्तगाली गवर्नर अल्बुकर्क के दुभाषिए के रूप में कार्य किया। इसने कृष्ण देवराय के शासनकाल में विजयनगर की यात्रा की। 1517-18 में बारबोसा पुर्तगाल लौट गया। वहां उसने अपने यात्रा वृत्तांत को अंतिम रूप दिया। इसने विजयनगर साम्राज्य के इतिहास तथा मध्यकालीन दक्षिणी भारत के आर्थिक इतिहास का वर्णन किया। बारबोसा महमूद बेगड़ा के काल में गुजरात का भ्रमण किया। बारबोसा ने बारबोसा के अनुसार महमूद बेगड़ा को बचपन से ही किसी जहर का नियमित रूप से सेवन कराया गया था, अतः उसके हाथ पर यदि कोई मक्खी भी बैठ जाती थी तो वह फूलकर मर जाती थी। बारबोसा लिखता है कि विजयनगर साम्राज्य में सती प्रथा का प्रचलन था, किंतु यह प्रथा लिंगायतों, चेटियों और ब्राह्मणों में प्रचलित नहीं थी।
अगला आता है बार्थेमा। यह एक वीर सिपाही और महान पुर्तगाली यात्री था जो पुर्तगाल द्वारा सम्मानित भी किया गया था। इसने 1502 ईस्वी से 1508 ईस्वी के बीच भारत की यात्रा की और अपने अनुभवों का विशद उल्लेख किया। विजयनगर की राजधानी और साम्राज्य के बारे में उसके विवरण में बहुत रोचक और मूल्यवान जानकारी प्रदान की। डोमिंगो पायस, यह पुर्तगाली यात्री राजा कृष्णदेवराय के शासनकाल में विजयनगर की यात्रा पे आया। डोमिंगो पायस ने विजयनगर के वैभव को जैसा देखा उसके बारे में आख्यानों, किंवदंतियों, कथाओं आदि का यथावत वर्णन किया है। पायस की कथा में विजयनगर के शासक कृष्णदेवराय के शासन का आंखों देखा हाल मिलता है। पायस ने विजयनगर शहर को रोम के समान वैभवशाली और देखने में अत्यंत ही रमणीय पाया। यह विश्व का सर्वोत्तम नगर है। ठीक है, अब अगला आता है फर्नांडीज नुनिज। यह पुर्तगाली घोड़ों का व्यापारी था। यह विजयनगर साम्राज्य में तीन वर्ष तक रहा और यह विजयनगर शासक अच्युत देवराय के शासनकाल में आया था। फिर अगला आता है सीजर फ्रेडरिक। पुर्तगाली यात्री सीजर फ्रेडरिक ने तालीकोटा युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। तो तालीकोटा युद्ध के बाद विजयनगर साम्राज्य का भ्रमण किया तथा इस राजकीय नगर के विनष्ट वैभव पर अपनी टिप्पणी की। अगले आते हैं फादर एंथोना मोनसेरात। पुर्तगाली फादर मानसेरात फादर एकवा विवाह के साथ 1580 ईस्वी में मुगल सम्राट अकबर के दरबार में आया था। उसने अकबर के चरित्र एवं व्यक्तित्व का विशद वर्णन किया है। फादर मोनसेरात को शाहजादा मुराद का शिक्षक नियुक्त किया गया था। अगले आते हैं विलियम हॉकिंस। ये जहांगीर के दरबार में ब्रिटिश राजा जेम्स प्रथम का राजदूत था और भारत में अंग्रेजों के व्यापारिक अधिकारों की सुरक्षा के लिए ये भारत आया था। फिर अगले आते हैं William Finch. William Finch Hawkins के साथ ही अगस्त 1608 ईस्वी में जहांगीर के शासनकाल में सूरत आए। फिंच ने मनुष्यों, जानवरों, पौधों, किलों, पुलों, इलाकों, धार्मिक विश्वासों आदि का वर्णन किया। ऐसा वर्णन किसी अन्य यात्री का नहीं मिलता। बुलंद दरवाजे को उसने सारी दुनिया में सबसे ऊंचा और भव्य माना तथा लाहौर को पूर्व का सबसे बड़ा शहर माना है। केवल विलियम फिंच ही ऐसा यात्री है जिसने अनारकली की दंत कथा का उल्लेख किया है।
अब अगले यात्री आते हैं रॉल्फ फिच। यह फतेहपुर सीकरी और आगरा पहुँचने वाला पहला अंग्रेज व्यापारी था। इसने भारत के विभिन्न भागों का भ्रमण किया और यह मुगल शासक अकबर के शासनकाल में भारत आया। फिर अगले आते हैं सर टॉमस। जहांगीर के दरबार में आने वाले दूसरे अंग्रेज शिष्टमंडल के नायक सर टॉमस रो अपने गुरु टेरी के साथ यहाँ लगभग तीन वर्ष तक रहा। मांडू और अहमदाबाद की यात्रा के दौरान यह जहांगीर के साथ रहा। पूर्वी द्वीपों की यात्रा नामक विवरण में इसने मुगल दरबार के षड्यंत्र एवं धोखाधड़ी का वास्तविक विवरण प्रस्तुत किया था। इसने मुगल सम्राट जहांगीर से भारत में अंग्रेज फैक्ट्री स्थापित करने का कानूनी अधिकार प्राप्त किया। फिर अगले आते हैं पिएत्रो देला वाले। यह इटालवी यात्री सोलह सौ बाईस ईस्वी में जहांगीर के काल में सूरत पहुँचा तथा इसने भारत के तटीय क्षेत्रों की विस्तृत यात्रा की। यह भारत आने वाले अत्यंत तटस्थ और निष्पक्ष यात्रियों में से एक थे। इसने भारतीय धार्मिक सहिष्णुता और सती प्रथा आदि का वस्तुनिष्ठ ढंग से वर्णन किया है। फिर अगले हैं पीटर मुंडी। तो पीटर मुंडी ये इतालवी यात्री मुग ये एक इटालवी यात्री हैं। ये मुगल बादशाह शाहजहां के शासनकाल में आए और पीटर मुंडी ने शाहजहां के शासनकाल में पड़े दुर्भिक्ष अर्थात अकाल का वर्णन किया है। फिर अगले आते हैं Edward Terry. Terry sir Thomas Roe का पादरी था तथा जहांगीर के काल में भारत आया था। टेरी ने तत्कालीन सिक्कों का आकार तथा मूल्य आदि का विवरण दिया है। उसके अनुसार यहाँ के सिक्के दुनिया के किसी भी देश के सिक्कों से अधिक शुद्ध होते हैं। सिक्का रुपया कहलाता है। कौन कहता है ऐसा? टेरी। फिर आते हैं फ्रांसिस्को पेलसाट। यह एक डच फैक्ट्री अर्थात गुमास्ता था जो जहांगीर के काल में आया तथा आगरा में डच टकसाल का अध्यक्ष भी बना। पेलसाट ने नील के उत्पादन और विशेषकर बयाना में नील के उत्पादन के बारे में जो कुछ लिखा है उसका कोई सानी नहीं है, अर्थात इसने बहुत कुछ लिखा है। कुल मिलाकर ट्रेवनियर का वृत्तांत मुगल साम्राज्य के इतिहास के लिए विशेष रूप से आर्थिक विकास की जानकारी के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है।
अब देखिएगा ट्रेवनियर, हमने पहले भी आपको बताया है कि जो ट्रेवनियर का यात्रा वृत्तांत है वह मुगल साम्राज्य के इतिहास के लिए विशेष रूप से आर्थिक विकास की जानकारी के लिए महत्वपूर्ण है। और जैसे कि फ्रांसीसी यात्री ट्रेवनियर 1638 ईस्वी से सोलह ईस्वी के बीच भारत की छह बार यात्रा करते हैं। यह पैसे से जोहरी थे तथा शाहजहां के शासनकाल में भारत की यात्रा करते हैं और इसने अपने यात्रा वृत्तांत में ट्रेवल्स इन इंडिया, जिसका प्रथम प्रकाशन सोलह ईस्वी में हुआ, शाहजहां और औरंगज़ेब के शासनकाल का ये विस्तार से वर्णन प्रस्तुत करते हैं। हीरे का व्यापारी होने के कारण हीरा व्यापार और खनिजों के बारे में ट्रेवनियर का विस्तृत विवरण अनुपम है। इसने समुद्री मार्गों, सिक्कों, मापतोल, निर्यात व्यापार और यातायात के विषय में भी विस्तृत वर्णन प्रस्तुत किया है। फिर आते हैं अगले वर्नियर, फ्रांसिस वर्नियर। तो यह फ्रांसीसी यात्री पेशे से क्या है, चिकित्सक हैं तथा शाहजहां के दरबार से ये संबंधित थे और दारा शिकोह है और औरंगज़ेब के बीच होने वाले उत्तराधिकार की लड़ाई के भी ये साक्षी हैं। सामूगढ़ की लड़ाई के बाद क्रमशः आमेर के मिर्जा राजा जयसिंह, गोवा में पुर्तगालियों तथा गोलकुंडा के सुल्तान अबुल हसन कुतुब शाह की सेवा में वर्नियर रहे और इसने मुगलक साम्राज्य का विशद इतिहास travel in the Mughal empire, travel in in Mughal empire नाम से किया है। फिर अगले आते हैं मैनसेल मैंडेस्लो मैंडेस्लो ये शाहजहां के शासनकाल में 1638 ईस्वी में भारत आए और बहुत ही अल्प समय तक भारत में ये रहे, थोड़े से समय के लिए। मैंडेस्लो है ये शाहजहां के शासनकाल में भारत आता है। मेन रूप से आप ये बता दीजिएगा, कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं। फिर आते हैं निकोलाओ मनुची। तो यह है इटालवी यात्री चौदह वर्ष की अल्पायु में ही अपने गृह नगर वेनिस से भागकर एशिया माइन, माइनर और फारस की लंबी यात्रा करता हुआ भारत पहुँचता है। इसने भारत आकर शाह सुजा शाहजादा जो शाहजादा दारा शिकोह है है ना, सॉरी मैं यहाँ पे शाह सुजा बोल चुकी हूँ, सॉरी। इसने मतलब जो मनुची है इसने भारत आकर शहजादा दारा शिकोह की सेना में तोपच्ची के रूप में नौकरी की। सोलह ईस्वी में दारा शिकोह की पराजय और मृत्यु के बाद इसने चिकित्सक का पेशा अपना लिया था।
स्टोरिया दो मोगोर नामक संस्मरण मनुची ने लिखा है और इसे सत्रहवीं शताब्दी के भारत का दर्पण कहा जाता है। तो जो स्टोरिया दो मोगोर है यह संस्मरण मनुची ने लिखा और भारत का दर्पण इसे कहा जाता है। सत्रहवीं शताब्दी के भारत का दर्पण स्टोरिया दो मोगोर को कहा गया है। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमने विदेशी यात्रियों के बारे में पढ़ा है और हमने यहाँ पर लगभग लगभग यात्रियों के बारे में आपको बता दिया है। और और भी यदि आपको कुछ पूछना हो और है तो कमेंट्स करिएगा, हमें आप प्रश्न पूछ सकते हैं। और हमारे यूट्यूब चैनल IndiaOldDays को आप सब्सक्राइब करें ताकि नए नए वीडियोस आपको मिलें। धन्यवाद।